राधे राधे, मैं हूं Babita Dubey और मैं स्वागत करती हूं आप सबका। देखिए, मेरा छोटा सा गार्डन है। इस गार्डन में फूल के बहुत सारे पौधे और शो के भी पौधे हमने लगा रखे हैं। देखिए, मैं एक आश्चर्यजनक चीज़ आपको दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, ये जो है ये सूरजमुखी फूल का पौधा है, यानी कि सनफ्लावर ट्री का है ये पौधा। देखिए, इसमें फूल जो हैं, आप सबको पता है कि सूरजमुखी के फूल जो हैं वो गर्मियों में आते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पूरी गर्मी चली गई, लेकिन एक भी सूरजमुखी का फूल हमारे यहाँ इस पौधे में नहीं आया था। और अब आज जब एक जुलाई barish लग चुकी है, barish का सीज़न आ गया है, उस समय आज ये पहला सूरजमुखी का फूल हमारे गार्डन में खिला है। तो मेरा मन किया कि क्यों ना मैं इसका वीडियो बना लूँ छोटा सा और आप लोगों के साथ शेयर करूँ। इसमें आश्चर्यजनक बात और तो कुछ नहीं, लेकिन बस मुझे ये लग रहा है कि पूरी गर्मी ये फूल नहीं खिला, अब barish आ गई है तब ये फूल कैसे खिला है। तो इसीलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर करूँ। देखिए, हमने अपने गार्डन में छोटा सा मोगरा का पौधा भी लगाया है। इसमें मोगरा के फूल भी खिलते हैं और बहुत अच्छी खुशबू आती है। साथ में ये कुछ शो के भी प्लांट हैं छोटे-छोटे, ये सब बहुत अच्छे लगते हैं। अभी barish आ गई है तो ये सब बहुत घने और बड़े-बड़े हो जाएंगे। देखिए, सनफ्लावर के हमने जितने भी लगाए हैं तो अभी दो तीन में ही फ्लावर आ रखे हैं। वैसे तो रोज़ का भी है हमारे यहाँ और गुड़हल का भी पौधा है, मतलब पेड़ था लेकिन उसमें इतने कीड़े लग गए थे कि हमने उसे कटा दिया। तो अभी दो चार दिन पहले हमने एक छोटा सा गुड़हल का पौधा लाकर घर में लगाया है, गमले में है। देखिए, आपको इसमें छोटा सा बल्ब दिख रहा होगा। अब इसमें दो चार दिन में फूल खिल जाएगा। लाल रंग का है। आप सब जानते हैं पूजा पाठ के लिए फूलों की ज़रूरत तो पड़ती है, तो हमने अपने घर में फूलों के पौधे लगाए हैं। साथ में कुछ पूजा पाठ के लिए भी पौधे लगा रखे हैं, जैसे कि केला का पौधा है, तुलसी का पौधा है, शमी का पौधा है और साथ में आंवले का पौधा है।
तो ये था एक छोटा सा वीडियो मेरे घर के छोटे से गार्डन का। फिर किसी नए वीडियो के साथ मिलूंगी, तब तक बाय बाय, नमस्कार, टेक केयर, राधे राधे।